हम भी तो गरीबी से पढ़ाए हैं।
हाँ, Shudhanshu को गरीबी से पढ़ा करके scientist बना दिए।
हाँ, उसका मेहनत काम किया। रात में बात हुआ, पूछें कि कैसन लग रहा है, तो बोला ठीक है, आप लोग का आशीर्वाद से हम भी यहाँ आए हैं, काम कर रहे हैं।
हम्म।
वो जो काम आज पूरे देश के लिए था वो सफल हुआ। कल पूरा दिन टीवी पर देखें, सुबह में पूजा वूजा किए, फिर उसका बाद टीवी देखें, जब सफल हुआ तो खुशी से सब कोई झूम उठे कि
हाँ। झूम उठे। अंठानवे का तो मेरा जन्म, मतलब कि पच्चीस छब्बीस साल मैक्सिमम उम्र हुआ होगा Shudhanshu का।
हाँ हाँ हाँ, हो ही रहा है, पच्चीस छब्बीस साल हो रहा है। यही मोहल्ला में तीनों स्कूल है, बचपन से सातवां तक पढ़ाए हैं सरकारी स्कूल में, फिर आठवां से मैट्रिक किया भी अशोक स्कूल से, और लालू मंडल कॉलेज है जहाँ से इंटर किया।
हाँ। हाँ। Shudhanshu के मम्मी पापा कितना खुश थे?
बहुत खुशी था, इससे बढ़कर और कोई खुशी नहीं होता कि मेरा बेटा उसमें शामिल है और उसका सफल रहा, कल का सफल रहा कि पूरा देश खुश हुआ।
हम्म। हम्म। छः बज करके चार मिनट में सफल हुआ।
चार मिनट में सफल हुआ, इससे हम लोग का बहुत खुशी हुआ।
हम्म। हम्म।
यही कि मतलब ये है जो अपना लिए नहीं, पूरा देश के लिए हुआ।
हम्म। देश के पूरे बिहार का जब कोई होनहार या फिर कोई मजदूर बाहर कमाने और पढ़ने जाता है तो बाहर के लोग उसको बिहारी बिहारी बोल करके प्रताड़ित करते हैं, लेकिन ये बिहारी कहाँ कहाँ अपना पैर पसारे हुए हैं ये किसी को पता नहीं है। और अगर देखा जाए तो सब कोई जानते हैं कि देश के हर एक क्षेत्र में बिहारी बच्चों का अपना अलग ही परचम लहरा रहा है। और अभी हम मौजूद हैं ज्ञान व मोक्ष की भूमि गया में। आपको बहुत अच्छे से पता हो कि कल चंद्रमा का दक्षिणी ध्रुव पे Chandrayaan Three का सफल लैंडिंग हुआ है और उसको सफल लैंडिंग करवाने में गया के एक Shudhanshu हैं जिनका भी अहम रोल रहा है। दो हज़ार इक्कीस से बतौर scientist, बतौर वैज्ञानिक Shudhanshu इसरो में काम कर रहे हैं। आप हमारे पीछे देख सकते होंगे कि Mahendra Prasad, house number five six five, Shudhanshu Kumar scientist ISRO. मतलब कि ये जो scientist हैं Shudhanshu कुमार, वो दिल्ली मुंबई के रहने वाले नहीं हैं, वो बिहार के गया जिला के गया शहर के रहने वाले हैं। और उनके जो पिताजी हैं वो आटा का क्या बोलते हैं कि मिल चलाते हैं और इसी आटे के मिल से जो पैसे अर्निंग होती होगी पहले कभी, उससे Shudhanshu को पढ़ाए। और कल जब Chandrayaan Three का सफल लैंडिंग हो रहा था तो उस दौरान इनकी जो माता है Shudhanshu की, वो पूजा पाठ कर रहे थे। और उनके माता बताते हैं कि जब से वो कि लॉन्च हुआ था उसके बाद से ही हम लोग क्या बोलते हैं कि आ, ये इसका इंतज़ार कर रहे थे कि कब वो क्षण आएगा जब Chandrayaan Three चंद्रमा पे लॉन्च करेगा। और कल जब वो चंद्रमा पे लॉन्च कर रहा था तो यही वो जगह थी जहाँ पे पटाखा और मिठाइयाँ बट रही थी, पटाखे छूट रहे थे। और यही वो Shudhanshu का घर है जहाँ पे Shudhanshu बचपन में खेले होंगे, बचपन में पढ़े होंगे। और कल जब सफल लैंडिंग हुआ तो माते माता के आँख में आंसू छलक उठा और वो आंसू दुखी का नहीं बल्कि खुशी का आंसू था। आप खुद सोचिए कि जब किसी का बेटा वैज्ञानिक बन जाए, जब किसी का बेटा साइंटिस्ट बन जाए तो उनके माता पिता के प्रति कितना क्या बोलते हैं कि गौरवान्वित का क्षण होगा। यही वो आटा चक्की का मिल है जहाँ पे क्या बोलते हैं कि उनके पिताजी अभी काम करते हैं। हम आपको पहले ही बताया कि इनका बेटा साइंटिस्ट है, वैज्ञानिक हैं और बिहार के रहने वाले हैं, गया के रहने वाले हैं। उनके माता हैं, हम इनसे वार्तालाप करेंगे कि आखिरकार Shudhanshu बचपन से क्या करना चाहते थे और इस मुकाम तक आने में उनको क्या क्या समस्या का सामना करना पड़ा, कौन कौन सहायता किया, कौन कौन पैर खींचा, कौन कौन हाथ खींचा। आंटी सबसे पहले तो बताइएगा आपका नाम क्या हुआ?
बिंदु देवी।
मुस्कान किस बात के लिए है, सफल लैंडिंग के लिए या फिर बेटा साइंटिस्ट बन गया इसके लिए?
ज़्यादा तो है कि सफल हुआ तो जिसमें मेरा बेटा और सभी वैज्ञानिक मिलके काम किया देश अथी के लिए, देश के लिए, तो वो काम कल सफल हो गया, इसके लिए तो खुशी है।
हाँ, अच्छा, कितना इंतजार था पिछले महीना जब वो लॉन्च हुआ था और कल जब लैंडिंग हुआ, कैसे कटा एक महीना आंटी आप लोगों का?
हम लोग लॉन्च हुआ था चौदह जुलाई को, जिस दिन से हम लोग को खुशी हो रहा था कि लॉन्च सही हो जाए, माने पृथ्वी पर बढ़िया से चल जाए, चंद्रमा पर, जो आज सफल हो गया।
हाँ, चंद्रमा पर, हाँ, हाँ। अच्छा, छः बज करके चार मिनट में सफल हुआ।
कल शाम में छः बजे चार मिनट में सफल हुआ, इससे हम लोग का बहुत खुशी हुआ।
हम्म हम्म
यही कि मतलब ये है जो अपना लिए नहीं, पूरा देश के लिए हुआ।
हम्म देश के पूरे देश खुश हैं।
पूरा
कल गया के खरपुरा मोहल्ला के लोग कितना खुश थे, Shudhanshu के मम्मी पापा कितना खुश थे?
बहुत खुशी था, इससे बढ़कर और कोई खुशी नहीं होता कि मेरा बेटा उसमें शामिल है और उसका सफल रहा, कल का सफल रहा कि पूरा देश खुश हुआ।
हम्म हम्म अच्छा, कल पूरे दिन आप लोग तो टीवी पे चिपके हुए होंगे।
हम्म, कल पूरा दिन टीवी पर देखें, सुबह में पूजा वूजा किए, फिर उसका बाद टीवी देखें, जब सफल हुआ तो खुशी से सब कोई झूम उठे कि
हाँ, झूम उठे। पूजा पाठ भी किए थे आप कल,
हाँ, कल सुबह पूजा किए।
क्या मांगे थे शंकर भगवान से?
शंकर शंकर भगवान से यही मांगे कि मेरा बेटा तो काम कर रहा है, अपना लिए नहीं पूरा देश के लिए, इसका मैं सफल दीजिए कि पूरा देश खुश हो जाए।
सावन का महीना चल रहा है। हाँ, पूरा देश खुश हो जाए। आ, पापा मतलब क्या ही काम करते हैं, आटा चक्की का मिल है।
हाँ, आटा चक्की के मिल है, यही चलाते हैं, इसी से भरी पोषण हो रहा है।
हम्म अच्छा, इसी से पूरे परिवार का भरण पोषण हो रहा है ना।
हो रहा है, हाँ।
अच्छा, Shudhanshu का जन्म कब हुआ था आंटी, याद है?
Shudhanshu का जन्म संतानवे अंठानवे का जन्म है।
अच्छा, मतलब कि उन्नीस सौ संतानवे, मतलब कि चौबीस पच्चीस वर्ष उम्र हुआ बस।
हाँ हाँ हाँ, वही संतानवे अंठानवे का जन्म है, पूरा नया, लेकिन यही है।
हाँ हाँ हाँ, अंठानवे का तो मेरा जन्म, मतलब कि पच्चीस छब्बीस साल मैक्सिमम उम्र हुआ होगा Shudhanshu का।
हाँ हाँ हाँ, हो ही रहा है, पच्चीस छब्बीस साल हो रहा है।
अच्छा, तो स्वाभाविक सी बात है अभी शादी भी नहीं हुई होगी।
ना, अभी शादी ना किए हैं, अब कह रहे हैं कि दो साल अभी ना करेंगे।
दो साल अभी और नहीं करेंगे।
ना करेंगे,
मोदी जी कल बोले कि चंद्रमा पे तो पहुंच गया है, हम लोग शुक्र पे और क्या बोलते हैं कि सूर्य पे भी पहुंचने का तैयारी कर रहे हैं।
तैयारी कर रहे हैं, हाँ, जल्दी में गगनयान भी तो लॉन्च होने वाला है।
लॉन्च होने वाला है 2025 में शायद, है ना?
शायद जो भी, लेकिन होने वाला है।
अच्छा, हर किसी बेटे का एक अपना ड्रीम होता है और उनके माता-पिता का अपना चाहत होता है कि मेरा बेटा ये बने, मेरा बेटा डॉक्टर बने, मेरा बेटा इंजीनियर बने। Shudhanshu के मम्मी पापा क्या क्या चाहते थे Shudhanshu को बनाने के लिए?
हम लोग भी वही चाह रहे थे कि बेटा पढ़ रहा है, पढ़ के तो आगे चल के कुछ अच्छा करेगा, पढ़ने में ठीक ठाक है तो आगे चल के अच्छा करेगा।
हम्म, हम्म। बचपन से मतलब कि पढ़ने में Shudhanshu ठीक ठाक थे।
ठीक ठीक ठाक था।
बचपन का पढ़ाई कहाँ हुआ Shudhanshu का? एकेडमिक में बहुत बड़ा मतलब कि प्राइवेट स्कूल में पढ़ाए थे या सरकारी में?
नहीं नहीं, सरकारी में पढ़ाए हैं, बगल से ही बच स्कूल है, इसी में पढ़ाए हैं।
हाँ। हम्म।
यही मोहल्ला में तीनों स्कूल है, बचपन से सातवां तक पढ़ाए हैं सरकारी स्कूल में, फिर आठवां से मैट्रिक किया भी अशोक स्कूल से, और लालू मंडल कॉलेज है जहाँ से इंटर किया।
हाँ। हाँ। हम्म। अच्छा, मतलब कि बहुत बड़े एकेडमिक से नहीं पढ़ा है Shudhanshu, एक नॉर्मल सा सरकारी विद्यालय से पढ़ा है जहाँ पे गरीब के बच्चे पढ़ते हैं।
हाँ, हम भी तो गरीबे थे।
हाँ भाई।
<laughs> हम भी तो गरीबी से पढ़ाए हैं।
हाँ, Shudhanshu को गरीबी से पढ़ा करके scientist बना दिए।
हाँ, उसका मेहनत काम किया।
आप लोग तो बस पैसे देते होंगे जो भी मांगता होगा, बल लेकिन उनका मेहनत काम किया और scientist बने हुए हैं।
हम लोग तो हाँ मेहनत काम किया, हाँ, मेहनत से पढ़ा, ज़्यादा वो हाई फाई नहीं रहता था बचपन से ही पढ़ाई में, और हम लोग का काम में भी हाथ बटाया, अपना पढ़ाई पूरा किया।
हम्म। अच्छा, मतलब कि आटा चक्की के मिल पे भी वो काम करते होंगे बचपन में?
हाँ हाँ, काम हाँ, काम करते भर में पढ़ाई भी किया, अपना पढ़ाई किया, हम लोग के काम में हाथ भी बटाया।
अभी भी आते होंगे तो आपका काम में हाथ बताते होंगे।
हाँ, अभी जब अभी काम कर रहे हैं तब हाँ थोड़ा बहुत हेल्प करिए देता है।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, हिमान Shudhanshu का जो पारिवारिक ढांचा है आंटी, मतलब कि परिवार में कौन-कौन है आप लोग?
हम लोग चारे परिवार हैं, एक लड़का एक लड़की, हम दोनों।
हम्म। अच्छा, मम्मी पापा और एक लड़का और एक लड़की है ना?
लड़की, हाँ।
एक बच्ची है जो कि मतलब कि पढ़ाई कर रहे हैं, अभी आप बता रहे थे।
पढ़ाई कर रही है अभी, वो भी हुआं से है, रायपुर से पढ़ रही है, छत्तीसगढ़ में रायपुर है, एन आई टी से बीटेक कर रही है।
हम्म। अच्छा। अच्छा, वो भी बीटेक कर रही हैं।
बीटेक कर रही है, थर्ड ईयर में है।
अच्छा, आ, यहाँ पे कौन कौन रहता है, इस घर पे कौन कौन?
हम लोग दो ही गो रहते हैं।
आप रहते हैं और अंकल रहते हैं।
हाँ, दो परिवार रहते हैं अभी घर पे, दोनों बच्चा बाहर में है।
हम्म, दोनों बच्चे बाहर में हैं और दोनों मम्मी पापा मेहनत कर करके बच्चे को पढ़ा रहे हैं।
हाँ हाँ।
एक तो खैर सफल हो गया, बच्ची को भी सफल करना, उसके बाद फिर जो भी मतलब कि शादी विवाह होता है वो होगा।
हम्म। होगा, हाँ, सफल होगा, बेटी के पढ़ाई पूरा होगा तब फिर वो भी कुछ करेगी बढ़िया, तब शादी ब्याह करेंगे तब।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। अच्छा, एक आ, सवाल होगा आंटी, जैसे कि कल जब लॉन्चिंग हो रहा था, लैंडिंग हो रहा था, लॉन्चिंग तो पिछले महीने हुआ था, लैंडिंग हो रहा था तो पूरे दिन क्या चल रहा था मन में? मतलब कि ऐसा कभी लग रहा था कि क्रैश हो जाएगा या फिर कुछ अनहोनी हो जाएगी वगैरह वगैरह, जैसे कि लूना एक क्रैश हुआ था दो दिन पाँच दिन पहले।
हम्म हम्म हाँ, वो तो मन में लगता है, लेकिन ऐसा लग रहा था, लेकिन पूरा विश्वास था कि ये सफल होगा।
हम्म। हम्म।
हाँ, विश्वास।
सुधा Shudhanshu से बातचीत होती है?
हाँ, होता है।
आखिरी बात कब हुई है उनसे, Shudhanshu से?
रात में बात हुआ था।
कल रात में भी बात हुआ था।
रात में बात हुआ, पूछें कि कैसन लग रहा है तो बोला ठीक है, आप लोग का आशीर्वाद से हम भी यहाँ आए हैं, काम कर रहे हैं।
हम्म।
वो जो काम आज पूरे देश के लिए था वो सफल हुआ।
अच्छा, मतलब कि कल भी बात हुई, बहुत खुश होंगे Shudhanshu कल तो।
बहुत खुश था।
मतलब कि डेली बातचीत होते रहता है Shudhanshu से, है ना?
बात हो ही जाता है।
डेली बातचीत हो जाता है और Shudhanshu के मम्मी हैं और ये खुश हैं, मुस्कुराहट का मतलब कि वजह है Chandrayaan Three का कल जो सफल लॉन्चिंग हुआ है वो है। और ये वो उनका क्या बोलते हैं कि आटा चक्की का मिल है, इसी से Shudhanshu को पढ़ाए लिखाए, बेटी को पढ़ा रहे हैं रायपुर में, जैसे कि आंटी बता रही है। Shudhanshu का जब ट्वेल्थ पास आउट हुए थे तब वो कहाँ गए थे पढ़ने के लिए आंटी?
ट्वेल्थ में पढ़ते पढ़ते हुए थी एन आई टी के आई टी वाला फार्म भरा, उसमें सिलेक्शन हुआ, लेकिन आई टी में रैंक कम रहने के चलते हुए एन आई टी लिया, कुरुक्षेत्र मिला हरियाणा, उससे बीटेक किया।
हम्म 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 हम्म
बीटेक करते भर में इसरो के फार्म भरा, उसमें सफल हुआ परीक्षा।
इसरो का। इसरो में कब से वैज्ञानिक हैं आपके बेटा, मतलब कि कौन से साल से?
इक्कीस से, दो हज़ार इक्कीस में ज्वाइन किया है,
अच्छा, 2021 में ही ज्वाइन किया, मतलब कि दो साल पहले, है ना?
दो साल पहले। हाँ।
दो साल पहले ज्वाइन किए और वो कभी सोचे नहीं होंगे कि हमारे ज्वाइनिंग के बाद Chandrayaan Three का जो सफल लैंडिंग है वो हो जाएगा। और कल शाम छः बजकर के चार मिनट पे जब Chandrayaan Three का दक्षिणी ध्रुव पे चंद्रमा के सफल लैंडिंग हुआ तो पूरा देश झूम उठा। और उस देश में एक राज्य है बिहार, जहां के ज़्यादातर लोगों को बाहर जाने के बाद प्रताड़ित किया जाता है। कल ये जगह पे क्या बोलते हैं कि पटाखा छूट रहा था, मिठाइयाँ बट रही थी और मिठाइयाँ बटने और पटाखा छूटने का बहुत बड़ा रीज़न ये है कि यहाँ के Shudhanshu कुमार हैं जो कि इसरो में साइंटिस्ट हैं, वैज्ञानिक हैं। सफल लैंडिंग में और लॉन्चिंग में इनका भी कहीं ना कहीं योगदान रहा होगा और उस योगदान का जो नतीजा है वो कल देखने के लिए मिला। और उस योगदान का जब रिजल्ट सामने आया तो पूरा बिहार और पूरा बिहार का जो एक गया शहर है झूम उठा, ज्ञान व मोक्ष की भूमि है वो झूम उठा, मिठाइयाँ बटी और सब कुछ हुआ जो होना चाहिए खुशी के पल में। बाकी Shudhanshu और Shudhanshu के मम्मी पापा के प्रति क्या सोचते हैं, जो कि मतलब कि इसरो में काम करके Chandrayaan Three का सफल लैंडिंग करवाए हैं, लॉन्चिंग करवाए हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हम ऐसे ही देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से आपको रूबरू करवाते रहते हैं और आगे भी करवाते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहना Nalanda Dastak. धन्यवाद।